नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ACC लिमिटेड के स्टॉक के बारे में। अगर आपको कोई भी स्टॉक के रिलेटेड क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, हम उस पर जो है प्रॉपरली एक वीडियो भी बना देंगे। स्टॉक के करंट प्राइस की बात करेंगे तो 1767 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में स्टॉक में हमें लगभग 2% जो है तेजी भी देखने को मिल रही है। तो सबसे पहले हम इसका चेक करेंगे लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड, फिर फोरकास्ट और उसके बाद जो है टेक्निकल चार्ट पे भी एनालिसिस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रही है। 2019 से 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। अगर हम कंपेयर करते हैं 22 को 21 के साथ में तो आप देख सकते हो यहाँ पे रेवेन्यू में तो जंप देखने को मिल रही है, लेकिन प्रॉफिट में हमें बड़ी सी गिरावट देखने को भी मिल रही है। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, नो रेड फ्लैग दिखाई दे रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में फ्रेश एंट्री का प्लान करते हैं तो एक बार जरूर नो रेड फ्लैग देख के ही उसमें एंट्री का प्लान बनाएं। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट। एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। 39 एनालिस्ट जो हमें यहाँ पे 67% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफी अच्छी सलाह हम इसको कंसिडर कर सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉक में हमें पिछले दिनों में काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। ओवरऑल सीमेंट सेक्टर में हमें गिरावट देखने को मिली है। अभी देखिए स्टॉक में इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल की बात करेंगे तो 1700 से लेके 1750 का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, क्योंकि स्टॉक जो है इसी लेवल पे आने के बाद मल्टीपल टाइम मल्टीपल कैंडल जो है हमें इसी पे सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जो है बाउंस करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो पिछले दो दिन से इसी लेवल पे हमें बाउंस देखने को मिला है। थोड़ा सा चार्ट को जूम आउट करके बताना चाहूंगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे एग्जैक्टली स्टॉक जो है मार्च 2021 में मल्टीपल टाइम इसी लेवल पे सपोर्ट लेके ऊपर की ओर हमें बाउंस करता हुआ दिखाई दे चुका था। अभी देखिए पॉसिबिलिटी ज्यादा रहेगी, अगेन हमें यहीं से ऊपर की ओर जो है फिर से ऊपर की साइड में बाउंस देखने को मिल सकता है। तो हम क्या करेंगे, 1700 के नीचे का स्टॉप लॉस रख के फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। एमएसीडी इंडिकेटर की भी बात करेंगे तो एमएसीडी इंडिकेटर में भी हमें बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिल चुका है, जो कि मजबूती के सिग्नल दे रहा है। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं एंजल वन ऐप में।
दोस्तों हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से वॉच लिस्ट में आना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद सर्च बॉक्स में हमें स्टॉक का नाम सर्च करना है। जैसे हमें ACC का देखना है तो यहाँ पे हम स्टॉक का नाम सर्च करेंगे। ACC यहाँ पे ACC लिमिटेड शो कर रहा है। यहाँ पे हम इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद ये हमारे वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। अगेन हम इस पर टैप करेंगे, कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, नीचे में ऑप्शन चेन, चार्ट्स और स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं पे देख सकते हो। हमने जस्ट ही चार्ट पे एनालिसिस किया है तो सिंपली बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते हैं तो आप डिलीवरी में करेंगे। अगर आप स्टॉक को same day buy same day sell करना चाहते हो तो आप इंट्रा डे में करेंगे। यहाँ पे हमें क्वांटिटी एंटर करनी है। मान लीजिए हमें यहाँ पे इसकी 50 क्वांटिटी बाय करना है तो यहाँ पे हम 50 क्वांटिटी एंटर करेंगे। यहाँ पे देखिए लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपने मनपसंद प्राइस पे खरीद सकते हो। जैसे कि स्टॉक की प्राइस चल रही है 1769.40 अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं सेवनटीन हंड्रेड सिक्सटी पे, तो यहाँ पे आप एंटर करेंगे, जब भी स्टॉक की प्राइस वहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है, मार्केट रेट यानी कि जो भी स्टॉक की करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हमें बाय पे टच करना है, बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा, कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और एक जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस यूट्यूब चैनल के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।